Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। आज जैसा कि मैंने कहा था कि हम लोग संडे को डिस्कस करेंगे कि हमारे कितने टीजीटी है उसके सिलेबस के ऊपर चर्चा करेंगे, देखेंगे कि कितने पॉइंट्स हम लोग के हो गए हैं और कितने बाकी हैं और आगे के कैसे हम लोग करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग फूड एंड न्यूट्रिशन को। तो फूड एंड न्यूट्रिशन देखिए, पौष्टिकता की संकल्पना ये हो गया है हमारा। पौष्टिकता की संकल्पना में देखिए क्वेश्चंस वैसे निकल के आएंगे जैसे कि प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण, मिनरल्स, यानी जितने भी पौष्टिक तत्व हैं, ठीक है, उन सबको अलग-अलग से पढ़ना, उन सब के बारे में जानना इसी के अंतर्गत आएगा। इसीलिए इस पे एक एक वीडियो मैंने प्रोवाइड करा दी है, जो एक दो तो बचे हैं वो मैं जल्दी ही अपलोड कर दूंगी। तो इस तरीके से ये कॉन्सेप्ट जो है, ये टॉपिक क्लियर हो गया है। नेक्स्ट देखते हैं आहार की संरचना एवं कार्य हम लोगों ने कर लिया है। अभी आगे देखते हैं आहार वर्ग का वर्गीकरण, ये भी बहुत अच्छे से डिस्कस हो गया है, ठीक है, और उनके सोर्स, ठीक है, इतना हो गया है। और देखें खाद्य संरक्षण और मिलावट, ये भी हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस किया है। तो इस तरीके से जो है फूड एंड न्यूट्रिशन के कुछ वीडियोस जो है मैंने अपलोड किए हैं, आप लोग उनको ज़रूर देखिएगा। अब आगे देखते हैं होम मैनेजमेंट का। होम मैनेजमेंट की, होम मैनेजमेंट में कितनी तैयारी है, तो देखिए गृह प्रबंध का अर्थ एवं परिभाषा हम लोगों ने डिस्कस किया है, परिवार के बारे में डिस्कस किया है, ठीक है, और निर्णय, निर्णय लेना ये भी बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिया है हम लोगों ने। लक्ष्य, मूल्य और प्रतिमान क्या है, इसको भी हम लोगों ने अच्छे से जाना है, ठीक है। और कार्य सरलीकरण ये भी कंप्लीट हो गया है। आंतरिक सज्जा, ठीक है, आंतरिक सज्जा को भी हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस किया है। तो इस तरीके से जो है होम मैनेजमेंट के भी मैक्सिमम पॉइंट्स या फिर 50% तो अब हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस कर लिया है, ठीक है। अभी कुछ बाकी है, वो मैं धीरे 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 आप लोगों को जो है सब सारे वीडियोस मैं आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगी। अब बढ़ते हैं हेल्थ की तरफ। हेल्थ में हमारा है देखिए स्वास्थ्य का अर्थ एवं परिभाषा, ये हम लोगों ने कंप्लीट किया। व्यक्तिगत स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, इसके अंतर्गत जैसे कि हमारे आँख, कान, नाक, इन सब की स्वच्छता एवं केयर कैसे किया जाता है, ये सारे चीज़ें अच्छे जान लिया हम लोगों ने। स्वास्थ्य के क्षेत्र में सरकारी और गैर सरकारी संगठन, इसको भी हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस किया है। सरकारी और गैर सरकारी संगठन जैसे कि केयर हो गया, यूनिसेफ हो गया, यूएन, यूएन, ठीक है। तो इस तरीके के लिए पर्यावरण का महत्व, पर्यावरण प्रदूषण, ये भी हम लोग का टॉपिक अभी कंप्लीट हो गया है। बस इस पे एक वीडियो और है जो कि है पर्यावरण संरक्षण, ये जानना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए अभी ये बाकी है, मैं जल्दी आप लोगों को करा दूंगी, ठीक है। स्वास्थ्य प्रकोप के रूप में जल एवं ध्यान दीजिए, जल एवं वायु जनित रोग, जल एवं वायु जनित रोग, ये भी बहुत अच्छे से डिस्कस हो गया है। यहाँ तक हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस कर लिया है। अभी बाकी है इसमें देखिए, प्राथमिक स्वास्थ्य रक्षा के सिद्धांत, पारिवारिक सामान्य दुर्घटनाएँ, ठीक है, जिसमें कि जलना, झुलसना, और फ्रैक्चर, फ्रैक्चर, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। उनका निदान और विभिन्न प्रकार की पट्टियाँ, ध्यान से देखिएगा, विभिन्न प्रकार की। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। अब देखेंगे प्राथमिक स्वास्थ्य रक्षा के सिद्धांत, पारिवारिक परिवार के सामान्य दुर्घटनाएँ एवं उनका निदान और विभिन्न प्रकार के जो है विभिन्न प्रकार की पट्टियों का उपयोग। ये पॉइंट बाकी है, इसको धीरे धीरे हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। आगे देखते हैं चाइल्ड डेवलपमेंट से, तो बच्चों की वृद्धि एवं विकास ये कंप्लीट हो गया है। बच्चों की मृत्यु एवं रुग्णता ये भी पॉइंट हो गया है। विद्यालयी स्वास्थ्य, ठीक है, विवाह एवं परिवार ये भी क्या हो गया है, कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब देखते हैं टेक्सटाइल में, टेक्सटाइल में देखते हैं वस्त्र एवं सिले कपड़े। देखिए रेशों का वर्गीकरण, रेशों का वर्गीकरण जैसे कि कपास हो गया, सिल्क हो गया, रेयॉन हो गया, तो इन सबको अलग-अलग हम लोगों को अच्छे से पढ़ना है। प्राकृतिक रेशा, कृत्रिम रेशा, ठीक है, इस तरीके से। तो ये अलग-अलग कुछ वीडियोस मैंने डाली है, आप लोग ज़रूर इसको प्लेलिस्ट से देखिएगा, ठीक है। उनका रसायन भी मैंने बनाया है कि कैसे बनते हैं, उनका संगठन क्या है। आगे देखते हैं परिधान की बनावट, उसकी सजावट, ये पॉइंट अभी बाकी है। कपड़ों की रंगाई और धुलाई, तो देखिए धुलाई वाला पॉइंट हम लोगों ने कर लिया है, ठीक है। अब देखते हैं विभिन्न अवसरों और मौसम के अनुसार लिबास का चुनाव, ये पॉइंट भी अभी बस बाकी है, ये भी जल्दी खत्म हो जाएगा। तो टेक्सटाइल से भी इतने वीडियोस हो गए हैं। अब एक्सटेंशन एजुकेशन, एक्सटेंशन एजुकेशन का देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए अलग-अलग अलग से पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, एक्सटेंशन एजुकेशन में। तो गृह इसमें देखिए, देखिए है गृह विज्ञान का अर्थ, परिभाषा, इतिहास, विषय क्षेत्र, गृह विज्ञान के विविध शाखाओं और उनका अंतर संबंध, ठीक है, प्रसार शिक्षक की आवश्यकता, यानी प्रसार शिक्षक की आवश्यकता क्यों पड़ती है, विषय क्षेत्र एवं दर्शन, दर्शन प्रसार के विभिन्न विधियां, प्रसार की विभिन्न विधियां और सामुदायिक विकास, ठीक है। तो ये पॉइंट है एक्सटेंशन एजुकेशन के। इसके भी हम लोग वीडियोस जो है, कुछ वीडियोस मैंने अपलोड की है, फिर धीरे धीरे इसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो और मैंने ये ट्वेंटी लिखा है, ये मैंने डिवाइड किया है कि क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन आते हैं कितने, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, पच्चीस क्वेश्चन आते हैं। तो इनको छः पार्ट में मैंने डिवाइड किया है। तो देखिए आहार और पौष्टिकता से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस निकल के आते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का जो है वो लिया है।
ये मैंने क्वेश्चन डिवाइड किया है कि सभी ब्रांच से, यानी कि जो छः छः टॉपिक है उनसे कैसे कैसे क्वेश्चंस निकल के आएँगे, कितने कितने। तो आहार एवं पौष्टिकता से मैंने अनुमान लगाया कि 25, होम मैनेजमेंट से 20, ठीक है, हेल्थ से भी लगभग लगभग 20 क्वेश्चंस, बाल विकास से 20 क्वेश्चंस, टेक्सटाइल से 20 क्वेश्चन और एक्सटेंड एजुकेशन के भी 20 क्वेश्चन। इस तरीके से हमारे कितने हो जाते हैं, कुल 25, 125 क्वेश्चंस जो है वो कंप्लीट हो जाते हैं। तो ये रहा, ये तो थी एक चर्चा, छोटी सी चर्चा कि हमारा आ, कैसा चल रहा है, ठीक है, हमारी तैयारी कैसे चल रही है। साथ साथ हम लोग प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस सेट तो लगा ही रहे हैं फ्रेंड्स, आप लोग भी साथ साथ उसको देखते रहिएगा और लगाए लगाते रहिएगा, उसको कोशिश करिएगा सॉल्व करने की, ठीक है। अब आते हैं कुछ आज के डिस्कशन के, आज की क्वेरीज के बारे में, ठीक है। मुझे क्वेरीज आई थी कि मैम आप कहीं और भी पढ़ाती हैं क्या? तो नहीं, तो फ्रेंड्स मैं कहीं और नहीं पढ़ाती हूँ। मेरा टीचिंग का पहला एक्सपीरियंस यूट्यूब पर ही है और ये कैसा एक्सपीरियंस है, कैसा लग रहा है आप लोगों को, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि जो टीचिंग है मेरी वो कैसी है, इफ़ेक्टिव है, आप लोगों को समझ में आती है या नहीं। अगर कुछ सुधारना है, कुछ चीज़ें जो नहीं समझ में आती हैं, ठीक है, सारी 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 की सारी चीज़ें आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। इसीलिए कभी-कभी मेरे अंदर थोड़ी सी झिझक है, वो आप लोगों को दिखती होगी, लेकिन धीरे-धीरे प्रैक्टिस से ये भी जो है वह ये कमी भी दूर हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गई मेरी टीचिंग के बारे में। अब एक क्वेश्चन और था कि मैम आप हाउस वाइफ हैं फिर भी आप कैसे वीडियोस बना लेती हैं? तो देखिए, हाउस वाइफ है तो क्या हुआ, जिम्मेदारी है सबकी है। जो जो भी जितनी भी मेरी फ्रेंड्स हैं होम साइंस की, वो मैक्सिमम मेरे ख्याल से हाउस वाइफ ही होंगी। उनको भी तैयारी करने के लिए समय नहीं मिलता होगा, जैसे कि मुझे नहीं मिलता, ठीक है। लेकिन फिर भी फिर भी क्या होता है, कुछ चीज़ों को अप्स एंड डाउन करना ही पड़ता है फ्रेंड्स। कुछ चीज़ें जब तक आप अप्स एंड डाउन नहीं करेंगे आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी नहीं कर सकते। कहीं ना कहीं थोड़ा सा तो एडजस्टमेंट करना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर आप सोचते हैं सब कुछ आपको आपके अनुकूल हो जाए तो ऐसा होता नहीं है। सब कुछ सबके अगर अगर आप सपोज सब चीज़ आपके अनुकूल हो तो आपका मन ही नहीं लगेगा उस चीज़ को करने में। क्यों? क्योंकि चीज़ें बहुत आसानी से मिल जा रही हैं। लेकिन जब उसी को जब टाइम रहता है तो आ, हमें समझ में नहीं आता, चीज़ें बहुत ही आसानी से मिलती हैं तो क्या हो जाता है, उसकी वैल्यू नहीं रहती। अभी क्या है, अभी हमारे पास टाइम नहीं है तो अब हमें समझ में आता है कि काश अगर मैंने पहले से ही इतनी प्रिपरेशन की होती तो आज इतना प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ता। तो ये चीज़ें जो है वो समय के साथ धीरे धीरे ही आदमी सीखता है, लेकिन जब तक सीखता है तब तक क्या हो जाता है, थोड़ा सा लेट हो जाता है। तो मैं आप लोगों को पहले ही बता रही हूँ कि आप लोग अगर आपके पास समय है तो उसका उपयोग करिए, उसका यूज़ करिए, उसको बर्बाद मत करिए, क्योंकि अगर ये चला गया तो फिर ये वापस लौट के नहीं आएगा, ठीक है। तो हाउस वाइफ है, घर है, बच्चे हैं, परिवार है, फैमिली है, सब कुछ है, सबको लेके साथ चलना है, लेकिन फिर भी जो है कंपटीशन की तैयारी तो करनी ही है, ठीक है, अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए। तो एक सामने आप टारगेट बना के चलिए कि हाँ, अगर हमें करना है तो ये अपने लिए करना है, अब फैमिली के लिए करना है। अगर इस तरीके से आप सोच के चलोगे तो क्या होगा, आपको अंदर से एनर्जी आएगी, आपको अंदर से लगेगा कि नहीं हमें करना है। और एक और पॉइंट, एक और पॉइंट मैं आपको बता दूं कि जैसे कि अभी देखिए, बहुत सारे लोग ये सोचते होंगे कि टेट भी है, सुपर टेट भी है, तो आप लोग ये सोचते होंगे कि सारे एग्जाम की तैयारी एक साथ कैसे की जाए। तो फ्रेंड्स, सारे एग्जाम की तैयारी एक साथ करने की बजाय, ठीक है, आप ऐसे समझिए, देखिए समझ लीजिए ये हमारा टारगेट है, ये हमारी एनर्जी है, ठीक है, ये हमारी एनर्जी है। तो टेट हो गया, फिर उसके बाद सुपर टेट हो गया, ठीक है, या फिर टीजीटी हो गया, बहुत सारे कंपटीशन है टीचिंग के, ठीक है, और सारे के सारे देखिए एक ही साथ लगभग लगभग आएंगे। तो टेट हो गया, super TET, TGT, C TET, ठीक है, टीजीटी, पीजीटी या एलटी ग्रेड ले लीजिए। तो ये सब सारी चीज़ें क्या है, ये सारी चीज़ें हमें क्या करेंगी, डिस्टर्ब करेंगी, ठीक है। इसको हम कहेंगे मिसयूज ऑफ एनर्जी, ठीक है, मिसयूज ऑफ एनर्जी। अब देखिए ये तो होगी एक बात, अब देखिए दूसरी बात, अब यूज ऑफ एनर्जी कैसे होगी, तो देखिए एक टारगेट बनाइए, ठीक है, एक टारगेट बनाइए, एक पे फोकस करिए। अब वो चाहे आपका टेट हो, चाहे सुपर टेट हो, या फिर टीजीटी हो, पीजीटी हो, एलटी ग्रेड हो, तो एक, इसको कहेंगे यूज ऑफ एनर्जी, ठीक है। तो दस चीज़ें करने की बजाय आप एक चीज़ करेंगे तो चीज़ें ज़रूर ज़रूर आपको सक्सेस मिलेगी। ज़रूरत है आपको अपनी ईमानदारी और मेहनत की। जब तक किसी भी काम में, चाहे कोई भी काम हो, ठीक है, जब तक आप उसमें अपना हंड्रेड परसेंट अपना हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे, रिजल्ट निकल के आपके अनुकूल नहीं आएगा। फिर आप सोचते रहेंगे कि अगर ऐसा किया होता तो हो जाता, अगर वैसे किया हो जाता तो हो जाता। तो करिए ना, टाइम है, करिए। अब नहीं करेंगे तो कब करेंगे, ठीक है। आप यही लास्ट चांस समझ के इसी में सीट निकालने की कोशिश करिए। जो है अभी है, यही वाली भर्ती है, ठीक है। अब चाहे आप उसको, चाहे इस पे फोकस करिए या इस पे फोकस करिए या इस पे फोकस करिए, लेकिन अपनी एनर्जी वेस्ट मत करिए। अपनी एनर्जी को जो है एक चीज़ पे फोकस करके एक टारगेट बनाइए और उस पर उसको अचीव करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो I hope ये थोड़ी सी मेरी जो प्रेरणा है, जो मोटिवेशन मैंने देने की कोशिश की है, I hope आप लोगों तक ज़रूर पहुंचेगी और आप लोगों को इफेक्ट भी करेगी। चीज़ें अगर समझ में आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.